साम्पला में HPCL और IOCL ने तेल पाइप लाइन पर की सयुक्त मॉप ड्रिल खाबर हर्याना प्रदेश की शान न्यूज चैनल से पत्रकार प्रवीन चोपडा की रिपोर्ट भारत सरकार की महारतन कंपनी HPCL और IOCL ने आज पाइप लाइन में किसी भी अन्होनी की घटना को निपटने के लिए अपनी तयारियों का जायजा लेने के लिए एक मॉप ड्रिल का आयोजन किया ये ड्रिल IOCL की सलाया मतुरा पाइप लाइन जो की तहसील सामपला जिला रोह तक से गुजर रही है वहाँ पर 15 दिसंबर शुक्रवार को आयोजित की गई जिसमें ओफ साइट आपदा प्रबंधन योजना की प्रति आसपास के गाउं के ग्रामीनों को जागरुक किया ग ये मौजूद 5 प्लस पॉम टेंडर का भी इस्तिमाल किया गया ग्रामीों को जागरुक करते हुए कहा गया कि अगर अग्यात कारणों के चलते पाइप लाइन लिकेज हो जाए तो ऐसी परिस्तितियों में तुरंग कंपनी की टोल फ्री नंबर ओव पुलिस को सूचना दे अपनी टीम के साथ मौके पर मौजूद थे एवं डीप्यों रोहतक भी मार्ग दर्शक की रूप में उपस्थिप थे जिला रोहतक की फायर ब्रिगेड की गाडियों सहित इंबुलेंस भी हचपी सील के साथ तैनात रही मौजूद ग्रामीन एवं सरपंच समालिया नेवी मोग्रिल में भाग लिया एवं हपी सील एवं आयोसीलकी की सराहना करके उत्साहवर धन किया आईो सील की और से श्री आलोक राये महाप्रभांधक NRPL पानीपत एवं HPCL की और से श्री अमित कुमार मुख्य प्रभांधक HPCL बहादुर्गर्ड ने सभी मौझूद अदिकारियों एवं ग्रामवासियों का धन्यवाद करके आभार व्यक्त किया तो आज दिल की गई है जो समझे बेसिकली क्या है यह हमारी पाइपलाइन यहां से जो प्रोड़क्ट की क्रॉस करती है यह एक्जुलन्सिल प्रदार्थ है और काफी ज्यादा उच दाप पे चलती है हाई प्रेशर पे तो इस लाइन के ऊपर कोई भी शेरखानी किसी मिस्क् है तो उसमें सीवियर एक्सिडंट हो सकता है जिसमें जानमाल का नुकसान हो सकता है तो ऐसा ना हो इसके लिए हमारे सारे एफ़र्ट लगे हुए रहते हैं इसके बाद भी अगर इसके बापजुद अगर कभी ऐसी दुरघटना हो गई तो उसके बाद हमारा क्या इस लिए हम दोनों मिल करके इसको और इसके साथ साथ यहां के जो आसपास के ग्रामीन है जो हमारे आख और कान है उनको इसके द्वारा ये भी सिख्षा दी जाते हैं कि अगर इस तरह के कोई मिर्स्क्रियंट या कोई ऐसे लोग नजर आए जिनको इस एरिया में नहीं होना चाहिए या कोई ऐसे एक्टिवीटी करते हैं तो उसकी तुरंट सुचना के अरिकारियों को या हमारे जो सेक्रिटी गार्ड है या टॉल फ्री नंबर करें आज का जो यह मॉग्डिल जो जूइंट मॉग्डिल की एक सफल प्रयास था पाइपलाइन की सुरक्षा विवस् प्रेक्टिस थी आज बहुत ही सफलता पूर्वक पूरी हुई है और जिला प्रसाशन की मदद से और उनके आदेश से यह हम लोग हर साल हर जिले में करते हैं तो आज का यह प्रयास बहुत सफल रहा और बाकि हमेशा हम लोग ऐसा प्रयास करते हैं कि आगे जो भी हमारे प यह हमारा प्रयास रहता है और आज यह बहुत ही सफल रही यह आज एच्पी से ल की तरफ से और आयो से की तरफ से मिलके ज्वाइंट मुख डिल की गई है जो कि एक अच्छा परियास है और इस तरह के परियास हर साल या तीन-चार मेहने में एक बार होते रहने चाहिए ज त्यारिया काफी अच्छी थी एच्पी सेल की जो का फायरफाइटिंग टीम है उसने बहुत अच्छा परियास करें था और अच्छा परियास किया उन्होंने और इसके साथ साथ ट्रिपल पी का भी अपने योगदान होना चाहिए पब्लिक प्राइवेट तो इसे अपनी खुद की प्रिपेर्डनेस के पता चलता है डिपार्डमेंट को कि भई हमारे के कौन-कौन से रिसोर्सिज काम में आते हैं और प्रिपेर्डनेस के पता चल जाता है कितने हम शक्षम है कितने लिमिट टाइम के अंदर हम अपना इन चीजों से अपना निज